सतना में रेत कारोबारी के यहाँ संपत्ति कुर्क किए जाने का मामला सामने आया है। दरअसल सतना में कायदे किनारे कर कर 25 लाख टन की कोल ब्लॉक हासिल करने वाली रेवती सीमेंट प्राइवेट लिमिटेड और उसके संचालक umesh shahra की 20 करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने मंगलवार को कुर्क कर ली है। इसमें सतना और धार में स्थित 26 हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन से लेकर revati cement द्वारा खरीदे गए सारे शेयर भी शामिल है, जिसे ईडी ने जब्त कर लिया है। ईडी कंपनी की कुल उनपचास करोड़ की संपत्ति कुर्क कर चुका है। दिसंबर 2007 से जुलाई 2008 के बीच 19 कंपनियों को कोल ब्लॉक आवंटित हुए। इनमें कोल ब्लॉक हासिल करने वाली कंपनियों में revati cement का नाम भी शामिल था, जिसे 21 नवंबर 2008 को 25 लाख टन की ब्लॉक दी गई। कंपनी को नवंबर 2012 तक उत्पादन शुरू करना था, लेकिन नहीं कर पाई। लंबी छानबीन के बाद सीबीआई ने 2014-15 में revati cement और उसके संचालकों पर धारा 420, 120 बी और प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट की धारा 13 दो, तेरह एक डी के तहत केस दर्ज किया था। रिपोर्ट के अनुसार रेवती को सतना के थेजगोरा और रुद्रपुरी में Kamal Sampanch iron and steel private limited और revati cement प्राइवेट लिमिटेड को स्पंज आयरन प्लांट और सीमेंट प्लांट के लिए जमीन की खदान दी गई थी। इसी एफआईआर के आधार पर ईडी ने 2014-15 में prevention of money laundering act का केस दर्ज किया था और इसी के चलते मंगलवार को रेवती के खिलाफ ईडी मुख्यालय दिल्ली से दूसरा अटैचमेंट ऑर्डर जारी हुआ है। और 2007 से 2014 के बीच का रिकॉर्ड की छानबीन में जो बातें सामने आई थी कि रेवती सीमेंट प्राइवेट लिमिटेड और Kamal Sampanch steel and power limited का संयुक्त उपक्रम था ठेसगोरा कोल प्राइवेट लिमिटेड। इसमें रेवती की शेयर कैपिटल तीन करोड़ दस लाख उनतीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर रुपये है और इस कंपनी के बैंक खाते में उन्नीस लाख बावन हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये जमा है। मध्य प्रदेश सरकार को चार करोड़ अड़सठ लाख साठ हज़ार सात सौ दस रुपये देकर सतना की तहसील रघुराजनगर के गांव साहा में छब्बीस दशमलव छिहत्तर हेक्टेयर जमीन भी अधिग्रहित की गई थी। यहाँ बना सीमेंट प्लांट भी अटैच किया गया है। इसके अलावा धार जिले के सेजवाय गांव में कंपनी के डायरेक्टर umesh shahra के नाम पर जो पंद्रह करोड़ चौंतीस लाख चवालीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये की कीमत की ज़मीन थी, उसे भी ईडी ने कुर्क कर लिया है और अपने कब्जे में ले लिया है। इसके अलावा ईडी और भी जगह जांच कर रही है और इसी के आधार पर रेवती सीमेंट प्राइवेट लिमिटेड और उसके संचालक umesh shahra की जितनी भी संपत्ति है सबकी जानकारी जुटाई जा रही है और उन्हें कुर्क करने की तैयारी की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.